Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Genius Doctor Black Belly Miss. Chapter इक्यावन टू साठ। अपनी उंगलियों पर झिलमिलाती सितारों की धूल को देखते हुए अदिति के चेहरे पर भाव का लेश मात्र भी नहीं दिखा। हर कोई डरा हुआ अपनी अपनी जगह पर खड़ा था और अपनी आंखें और दोनों खुले हुए जबड़ों से उसे हक्का-बक्का घूर रहा था। मो जुआन फी और बाई युन जियान बिल्कुल गुस्से में थे। शुरू से ही इस बच्चे का उनका पक्ष जीतने का कोई इरादा नहीं था। इस बच्चे ने जो किया वह उनके चेहरे पर थप्पड़ मारने जैसा था। जैसे ही उसने अपने हाथ से सभी अवशेषों को झाड़ा, उसने मोजुआन को देखा फी की आंख में। जैसे ही उसने धीरे से अपनी पिंकी उंगली को अपनी गर्दन के आर पार किया और उसने उसे उत्तेजक रूप से देखा। मोजुआन फी उबल रहा था और लगभग बैलिस्टिक हो गया था। उसके गले की नसें बाहर निकल रही थी। अगर यह गोस्ट सिटी नहीं होता तो वह इस घमंडी युवा गुंडे को एक लाख बार मार देता। बाई युन जियान ने अपने निचले होठों को काट लिया और अदिति को बुरी नजर से देखा। जुआन को देखकर संतुष्टि महसूस हो रही है, फी की अभिव्यक्ति। अदिति घूमी और नौ पूर्वी मोतियों वाले बॉक्स को पीछे एक अस्तव्यस्त युवक को सौंप दिया। मेरी किताब, उसने मांग की। युवक एक पल के लिए ठिठक गया क्योंकि उसने अनुपस्थित मन से कुछ जीर्णशीर्ण किताबें उसे सौंप दी। जैसे ही भीड़ ने एक्सचेंज को होते देखा, उनका दिमाग चकरा गया। यह बच्चा इतना मूर्ख नहीं है, है ना? बेशकीमती रत्नों को आसानी से धूल में मिला दिया और अब कुछ जीर्णशीर्ण पुस्तकों के लिए के लिए कीमती पूर्वी मोतियों के एक बॉक्स का व्यापार किया। सब पागल हो गए। इस बच्चे में वास्तव में चरित्र था। वह बहुत अमीर था, बहुत दबंग। जब मो जुआन फी ने देखा कि अदिति ने उन चमकदार पूर्वी मोतियों को कुछ पुरानी और पुरानी किताबों के लिए बदल दिया था, उसने लगभग खून की उल्टी कर दी थी। इनमें से कुछ किताबों के कवर आंशिक रूप से फटे हुए थे। ये किताबें इतनी खराब स्थिति में थी कि अगर उन्हें सड़क के किनारे छोड़ दिया जाता तो भी कोई उन्हें देखने की जहमत नहीं उठाता। इन पुस्तकों का वास्तव में नौ पूर्वी मोतियों के लिए व्यापार किया गया था। आज वह वास्तव में हड्डी तक अपमानित हुआ था। एक बार जब अदिति ने किताबें पकड़ ली तो वह नन्हे कमल की खुशी महसूस कर सकती थी। अब जब सब ठीक हो गया तो वह जाने के लिए मुड़ी। छोटा इंसान, जब आपके पास समय हो तो कृपया फिर से आएं। जब भी आप स्वतंत्र हो तब आएं, चाहे वह पूर्वी मोती हो या जो भी आध्यात्मिक रत्न आप ढूंढ रहे हो, मेरे पास बहुत है। बूढ़ा उसके पीछे चिल्लाया। उसके जाने के बाद अदिति को लगा कि पीछे से कोई उसका पीछा कर रहा है। उसने चारों ओर चक्कर लगाया और अस्तव्यस्त युवक को देखा। उसने कुछ बार पलकें झपकाईं और उसे एक दुष्ट मुस्कान दी। आप क्या चाहते हैं? उसने ठंडेपन से पूछा। ठीक है, मैं सोच रहा था कि क्या आपके पास अभी भी उस अमृत का कोई और हिस्सा है जिसे आपने अभी व्यापार किया है।
उसने शर्मनाक तरीके से अपना सिर खुजलाया। आपने कहा था कि आपको कोई दिलचस्पी नहीं है, अदिति ने भौहें चढ़ा ली। यह इसलिए था क्योंकि उसने उसके अमृत को अस्वीकार कर दिया था कि उसे अभी वह सब कुछ सहना पड़ा। ओह, मुझे नहीं पता था कि आपके पास इतनी गुणवत्ता वाला अमृत है। ऐसी जगहों पर आमतौर पर उस क्षमता का कुछ भी दिखाई नहीं देता है। उसने भेड़िए के स्वर में सच सच उत्तर दिया। उसने किंग यून कबीले को अपनी आंखों में भी नहीं डाला, एक छोटा बच्चा और क्या दे सकता है? हालांकि जब उस बूढ़े ने बोतल खोली तो उसे पता चला कि उसने बहुत बड़ी गलती की है। ठीक है, क्या तुमने नहीं कहा कि तुम मुझे एक दोगे? उसने पूछा क्योंकि उसके गंदे चेहरे ने कुछ लाली छुआ ली थी। उस बॉक्स में नौ पूर्वी मोती है, उसने आगाह किया। पहले उसने उसे एक अमृत देने का वादा किया था, लेकिन अब जब उसने दोगुना भुगतान कर दिया था तो उसे अब उसे अमृत की एक बोतल देने की आवश्यकता नहीं थी। क्या अधिक है, वह इसे पहली जगह में नहीं चाहता था। मैं तुम्हें पांच भुगतान कर सकता हूँ, उसने जल्दी से पेशकश की। मुझे जरूरत नहीं है, पलटते ही उसने तुरंत जवाब दिया। उसे अभी भी अपने लिए एक उपयुक्त साधना विधि खोजने की आवश्यकता थी। उसे यूं ही जाते देख वह अभागा युवक मायूस भाव से अपना सिर खुजलाता हुआ अपने हाथों में मोतियों की डिब्बी को निराशा से देखता रहा। अरे नहीं, मैं समाप्त कर रहा हूँ। मैंने फिर से गड़बड़ कर दी। जब मैं वापस जाऊंगा तो लोगों का वह समूह मुझे इसका अंत कभी नहीं सुनने देगा। अस्तव्यस्त युवक ने अपना सिर निराशा में नीचे झुका लिया और अपने स्टॉल पर वापस चला गया। अदिति की किस्मत बहुत अच्छी नहीं थी। पूरे गोस्ट सिटी में छानबीन करने के बाद भी उसे अपने लिए उपयुक्त खेती का तरीका नहीं मिला। इस यात्रा के दौरान उसे कुछ भी हासिल नहीं हुआ था। उसके पास केवल वे कुछ बागवानी की किताबें थी और उसने अमृत की तीन बोतलें भी खो दी। देर रात हो चुकी थी और एक भी आत्मा दिखाई नहीं दे रही थी। इंपीरियल सिटी की एक खाली सड़क पर अदिति और छोटी काली बिल्ली वापस आ रहे थे। रात का अकेला सन्नाटा उन पर चमक रही चांदनी के साथ उनकी परछाइयों को बढ़ा रहा था। केवल उसके कदमों की आहट सुनाई दे रही थी। वह विचारों से भरे मन के साथ इस्तीफे में वापस चली गई। जब वे चल रहे थे, ठंडी हवा अंधेरी गलियों से जोर से गरज रही थी। जैसे ही वे गली के कोने पर मुड़े, अंधेरे के घूंघट ने उसे पूरी तरह से ढक लिया। एक फैला हुआ हाथ उसके लिए बढ़ा और उसे अंधेरे में खींच लिया। मियाओ, बिल्ली ने तीखे स्वर में पुकारा। अदिति को एक गर्म आलिंगन में खींचा गया था क्योंकि उसके पीछे के आदमी ने उसे पीछे से गले लगाया था। धीरे से उसके होठों पर एक उंगली उसके कान के बगल में गर्म सांस के साथ दबा दी थी। एक गहरी गूढ़ आवाज ने उसे शांत कर दिया। शाह, काली छाया ने इस बार उसे काले फरबॉल की ओर निर्देशित किया। छोटी काली बिल्ली अकड़ गई। इतनी रात में अकेले बाहर जाना एक बहुत अच्छा विकल्प नहीं है, गहरी आवाज ने चढ़ाने वाली आवाज में कहा क्योंकि उसने उसकी पतली गर्दन को नीचे गिरा दिया। वह थोड़ा कांप गई। जून वू याओ, मुझे जाने दो। बिना पीछे मुड़े अदिति तुरंत ही जान गई कि यह कौन है। यह चंचल स्वर उसके भीतर गहरे तक समा गया था। अभी भी रुको, रात में बहुत ठंड है। देखो, तुम्हारा शरीर इतना ठंडा है, यहाँ मैं तुम्हें गर्म कर दूं। अंधेरे के घूंघट के नीचे जून वू याओ ने संतोषपूर्वक मुस्कराते हुए उसे अपने पास रखा और उसे और भी जोर से गले लगाया। वह इस भावना से प्यार करता था, इतना छोटा और छोटा और उसका शरीर इतना कोमल था।
मैं ठंडा नहीं हूँ, उसने प्रतिवाद किया। ओह, मुझे ठंड लग रही है, तो मुझे गर्म होने में मदद करो। जैसे ही वह थोड़ा आगे झुका, उसकी ठोड़ी उसके कंधे पर टिकी हुई थी। आप वास्तव में अपने परिवेश से अवगत नहीं हैं। आपको और अधिक सतर्क रहने की आवश्यकता है। अन्य लोगों द्वारा पूरी रात आपका पीछा किया गया और फिर भी ध्यान नहीं दिया गया। उसकी गहरी बैंगनी आंखें संकुचित हो गई। उसके छोटे कद के साथ साथ जड़ी बूटियों की हल्की महक ने उसे जाने देना उसके लिए असहनीय बना दिया। वह उनकी बाहों में पूरी तरह से फिट हो गई थी। मैंने सोचा था कि आपको एक व्यक्ति नहीं माना जाता है, उसने शांति से उत्तर दिया। उसने कभी नहीं सोचा था कि वह एक सामान्य व्यक्ति था। मैं अपने बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। जून वू याओ ने अपने हाथों को ऊपर उठाया क्योंकि उसने दो उंगलियों का इस्तेमाल किया और धीरे से उसकी ठुड्डी को पकड़ा और उसके सिर को सड़क की दिशा में घुमा दिया। सुनसान सड़कों के किनारे अचानक एक लंबी आकृति दिखाई दी जो उत्सुकता से कुछ ढूंढ रही थी। उसके चेहरे पर चांदनी चमक उठी और उसकी विशेषताएं थोड़ी प्रकट हुई। लंबी क्यूई अदिति ने तुरंत उस आदमी को पहचान लिया। लिन पैलेस में बहुत सारे गार्ड हैं, फिर भी तुम रात के बीच में भाग गए, पूरे महल को उन्माद की स्थिति में बदल दिया। एक बार जब आप लिन पैलेस से बाहर निकले तो खबर पहले ही अमाया में फैल चुकी थी। जून वू याओ ने उसे बहुत करीब से गले लगाया जब उसने उससे चंचल लेकिन सुखदायक स्वर में बात की। लॉन्ग क्यूई वास्तव में अपना आभार व्यक्त करना जानता है, व्यक्तिगत रूप से अंधेरे में आपकी रक्षा करता है। जून वू याओ ने उपहास उड़ाया और उसकी गहरी बैंगनी आंखों में एक खतरनाक चमक आ गई। इन सभी वर्षों में लॉन्ग क्यूई जून क्विंग की देखभाल के लिए पूरी तरह से जिम्मेदार था। उसने कभी भी लिन पैलेस के मामलों में किसी भी अन्य मामले में दखल नहीं दिया। अदिति के रात में चुपके से बाहर आने के बाद उसके पीछे कुछ एलीट शैडो गार्ड का होना ही काफी होता। लॉन्ग क्यूई को व्यक्तिगत रूप से उसकी रखवाली करने की आवश्यकता नहीं थी। उसकी दवाएं काफी अविश्वसनीय लगती हैं। उन्होंने वास्तव में काफी संख्या में लोगों का दिल जीत लिया है। जून वू याओ थोड़ा भौचक्का हो गया। उसके कुछ कहने का इंतजार न करते हुए उसने उसे पीछे कर दिया, एक हाथ उसकी कमर पर रखा, दूसरे हाथ से उसके जबड़े को पकड़ा और उसका चेहरा उठा लिया। चांदनी के नीचे एक ऐसा चेहरा जो देशों को हिला सकता था, एक सादे साधारण चेहरे से बदल दिया गया। जैसे ही जून वू याओ की खुरदरी उंगलियां धीरे से उसके नाजुक होठों से टकराईं, उसने एक चिढ़ाने वाली और चंचल मुस्कुराहट दी। वास्तव में बदसूरत चेहरे की अलग अलग विशेषताओं के साथ विदेशी चेहरा उसे घूर रहा था, जिससे वह वास्तव में उन्हें पूरी तरह से मिटा देना चाहता था। फिर मत देखो, अदिति की भौहें तन गई। वह वास्तव में समझ नहीं पाई कि उसके दिमाग में क्या है। वह शायद ही कभी लिन पैलेस में रहा हो। उसकी उपस्थिति बहुत मायावी थी। वह कभी कभी अचानक सामने आकर उसे चौंका देता, कई बार एक निशान भी नहीं मिलता। जैसा कि उन्होंने पहले कहा था, लिन पैलेस के साथ उनकी कोई दुश्मनी नहीं थी, जिसका मतलब उन्हें कोई नुकसान नहीं था। उन्होंने केवल उनकी यादों के साथ थोड़ा छेड़छाड़ की। जब वे लोग उन्हें देखेंगे तो उन्हें उनकी पहचान याद आएगी, वरना कोई भी उसके बारे में नहीं सोचेगा अगर वह अमाया के आसपास नहीं है और जून क्विंग लगभग अपने अस्तित्व को भूल गए हैं।
मुझे वापस जाना है, अदिति ने अचानक से आवाज दी। जैसे ही उसने इस हाथ को देखा, उसे जाने देने का सुझाव दिया। ठीक है, चलो एक साथ वापस चलते हैं, जून वू याओ ने भौहें चढ़ाते हुए कहा कि उसने अचानक उसे उठा लिया और उसे एक राजकुमारी की तरह उठा लिया। अदिति ने उसकी ओर देखा। जून वू याओ ने उसकी मूक धमकी पर कोई ध्यान नहीं दिया और उसे बाहर निकाला। छोटी काली बिल्ली उसके पीछे पीछे चल रही थी। सड़क पर लोंग की अदिति को देखने से चूकने के लिए खुद पर गुस्सा हो रहा था और वह पागलपन से खोज रहा था। उसने राहत की सांस ली जब उसने देखा कि जुन वू याओ अदिति को अपनी बाहों में लिए हुए हैं, जब वे एक अंधेरी गली से बाहर आए थे। यंग मास्टर, मिस, उसने पुकारा, लेकिन वह चुपके से चकित था कि वह अपने यंग मास्टर की उपस्थिति को पहले महसूस नहीं कर सका। क्यूई पर एक नजर डाले बिना जून वू याओ ने बस अदिति को ले जाना जारी रखा और वे वापस लिन पैलेस की ओर चल पड़े। लॉन्ग क्यूई चुपचाप उनके पीछे हो लिया। अदिति की पूरी घटना बस भूल गई थी। जब अगले दिन सूरज उग आया तो अमाया और जून किंग ने इस मामले को नहीं उठाया क्योंकि लॉन्ग क्यूई अभी भी जून किंग का पीछा कर रहा था और उनकी देखभाल कर रहा था क्योंकि वे अपने दैनिक दिनचर्या में लगे हुए थे। जैसे ही अदिति और छोटी काली बिल्ली ने फार्मेसी में प्रवेश किया, छोटी काली बिल्ली ने छोटे कमल को दृढ़ स्वर में पुकारा, तुम बदमाश, बाहर आओ। एक कांपती हुई छोटी आकृति को देखा जा सकता था क्योंकि वह जल्दी से चारों तरफ जमीन पर गिर गई और उसका सिर झुका हुआ था। अदिति ने अपनी बाहों को अपनी छाती पर मोड़ा हुआ था, उस छोटी सी आकृति को ठंडी चकाचौंध से देख रही थी। नन्हा कमल अनैच्छिक रूप से हिल गया। कमरा शांत था। आधे घंटे के गतिरोध के बाद नन्हा कमल घुटन के दबाव को सहन नहीं कर सका। वह दयनीय दृष्टि से अदिति को देखते हुए अपनी नम आंखों से रोने लगा। मुझे छोड़कर मत जाओ, पी प्लीज मत सूंघो उसे, मुझे वापस भेजो। उसके गालों पर अनमोल आंसुओं की नन्ही नन्ही बूंदें ढुलक रही थी। अदिति की ओर देखते ही वह कांप उठा। वह जानता था कि गोस्ट सिटी में अपनी मर्जी से प्रकट होने पर उसे अपने मालिक के क्रोध का सामना करना पड़ा था। अदिति ने अपनी आंखें सिकोड़ ली क्योंकि उसने उसे घूर कर देखा। नन्हे कमल के नन्हे नन्हे पैर फिर से कांपने लगे। जब मैंने कहा कि तुम बेकार हो तो मैंने यह नहीं सोचा था कि तुम इतने बेकार हो, यहाँ तक कि मास्टर को इन जीर्णशीर्ण बागबानी की किताबें लाने के लिए मजबूर किया। मुझे बताओ, हम इन पुरानी पुरानी चीजों के साथ क्या करने जा रहे हैं? छोटी काली बिल्ली टेबल पर कूद गई क्योंकि उसका एक पंजा पुरानी किताबों के ढेर को छू गया था जो वहां रखे हुए थे क्योंकि यह छोटे कमल को खतरनाक रूप से देख रहा था। नन्हा कमल सुबक रहा था और सूंघ रहा था जैसे उसने विरोध किया। टी वे किताबें बेकार नहीं हैं। हम। छोटी काली बिल्ली ने अपना पंजा उठा लिया और तेजी से ऊपर की किताब को टेबल से बाहर कर दिया क्योंकि वह जोर से धमाका कर रही थी। नहीं, नन्हा कमल का चेहरा पीला हो गया क्योंकि वह आगे खिसक गया और पुस्तक को बचाने के लिए आगे बढ़ गया क्योंकि उसने उसे सुरक्षात्मक रूप से अपने आलिंगन में लाया। छोटी काली बिल्ली ने अपनी आंखें सिकोड़ ली। उसने छोटे दुस्साहसी कमल को देखा जो उसकी ओर विनती भरी आंखों से देख रहा था।
स्विश। छोटी काली बिल्ली ने छोटे कमल को नजरअंदाज कर दिया क्योंकि उसने टेबल से एक और किताब स्वाइप की। यह तब चला जब छोटी काली बिल्ली ने टेबल से किताबों को स्वाइप करना जारी रखा, क्योंकि नन्हा कमल अपने आंसुओं से त्रस्त चेहरे के साथ बिखरा हुआ था और किताबों को बचाने के अपने कड़वे प्रयास में इधर उधर भाग रहा था। पर्याप्त अदिति ने आखिरकार उन दोनों के छोटे से नाटक को बीच में ही रोक दिया। नन्हा कमल थक कर फर्श पर गिर पड़ा और उसके दो हाथ उन कुछ किताबों को कसकर पकड़े हुए थे जिन्हें वह बचाने में सफल रहा था। अपनी अश्रुपूरित आंखों से अदिति को देख रहा था। आप इन पुस्तकों को इतना प्रिय क्यों मानते हैं? आप उन्हें किस लिए चाहते हैं? अदिति ने अपने हाथों को अपनी ठुड्डी पर टिकाए हुए जमीन पर सिसकती हुई आकृति पर नजर डाली। यह मेरे लिए नहीं है, यह आपके लिए है, मास्टर, नन्हा कमल सूंघा। अदिति ने अपनी भौहों को थोड़ा ऊपर किया। जब उसने कल किताबें देखी तो वे तकनीकी रूप से बागवानी पर किताबें थी जो लोगों को पौधे और फूल उगाना सिखा रही थी। जब तक यह छोटा लड़का चाहता था कि वह माली बने। यह है, यह है जिसे आप सभी इसे साधना तकनीक कहते हैं। नन्हा कमल अपने नन्हे हाथों से किताबें उसके पास ले आया। खेती की तकनीकें, अदिति हैरान थी। नन्हे कमल ने सिर हिलाया। हाँ, मैं एक पौधे का प्रकार हूँ, इसलिए आप सामान्य खेती तकनीकों का उपयोग नहीं कर सकते हैं जिन्हें आप देख रहे हैं। इन सभी पुस्तकों को कम मत समझो, इन्हें प्राप्त करना बहुत कठिन है। पिछले मालिक को ये अच्छी चीजें कभी नहीं मिली, इसलिए वे कोई आध्यात्मिक शक्ति विकसित नहीं कर सके। मुझे कहना होगा कि तुम्हारी किस्मत वास्तव में अच्छी है। नन्हे कमल ने अदिति को समझाने की पूरी कोशिश की, सिवाय इसके कि उसका शर्मीला और आरक्षित व्यवहार बहुत आश्वस्त करने वाला नहीं लगा। अदिति ने हाथों में किताबें देखी। अगर नन्हे कमल ने उसे समझाया नहीं होता तो वह वास्तव में कल्पना नहीं कर सकती कि ये जीर्णशीर्ण बागवानी की किताबें वास्तव में बेशकीमती खेती की तकनीक बन गई हैं। बढ़ते पौधे आध्यात्मिक ऊर्जा को बढ़ा सकते हैं। अदिति ने लापरवाही से सबसे ऊपर वाली किताब पलट दी। नन्हे कमल ने उत्साह से सिर हिलाया। मुझे क्या लगाना चाहिए? उसने पुस्तक में पौधों की किसी भी प्रजाति को नहीं पहचाना। नन्हे कमल ने तुरंत अपना हाथ उठाया और उसकी नाक की ओर इशारा किया। मुझे मुझे लगाओ। अदिति अवाक थी। वह भी मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन कल्पना कर सकती थी कि वह पृथ्वी में कमल के बीज लगा रही है और जब फसल काटने का समय था। बहुत सारे छोटे कमल थे। केवल उनके सिर धरती से बाहर निकल रहे थे, जबकि उनके शरीर अभी भी नीचे दबे हुए थे। यह वास्तव में काफी दृश्य था। वह एक पल के लिए सिहर उठी। ठीक है, जैसा कि यहाँ कहा गया है, जब तक आप मुझे पानी के साथ एक जगह में रखते हैं, ठीक है, मुझे नहीं बल्कि मेरे बीज और वे आध्यात्मिक ऊर्जा को अवशोषित, विकसित और विकसित करना और जमा करना शुरू कर देंगे, जिसके बाद केवल आप ही अवशोषित कर सकते हैं। जब वे कमल के रूप में विकसित होते हैं, हालांकि प्रभाव मेरे जैसा महान नहीं होता है, उन्हें खाने से बहुत लाभ होगा। नन्हा कमल खुशी से चहक उठा जब उसने अपनी आंखें झपकाई जिनमें अभी भी कुछ आंसू जुड़े हुए थे। अदिति को लगा कि यदि उसकी पूंछ होती तो वह खुशी से उसे हिला रहा होता। यह मेरे द्वारा देखी गई अन्य प्रकार की तकनीकों की तुलना में आसान प्रतीत होता है। उसने कई तरह की किताबें पढ़ी थी और वे सभी काफी जटिल थी। कुछ को तो आपकी सांस लेने के तरीके के बारे में भी पता नहीं था।
दूसरी ओर ये पुस्तकें सरल, सीधे बिंदु पर थी। आपको केवल फूल लगाने की जरूरत थी। अदिति ने अपने हाथ में पुस्तक की सामग्री को ध्यान से पढ़ा। कमल के अलावा कई अन्य प्रकार के पौधे थे जो आध्यात्मिक ऊर्जा भी जमा कर सकते थे, हालांकि उन अजीब पौधों के नाम उन्होंने पहले कभी नहीं सुने थे। कमल के बीज के अलावा मुझे अन्य प्रकार के बीज कहाँ से मिलेंगे? अदिति ने पूछा। नन्हा कमल जवाब देने से पहले एक पल के लिए भौचक्का रह गया और झिझका, मुझे भी यकीन नहीं है। अधिकांश नाम मुझे यकीन नहीं है कि वे कहाँ से हैं, लेकिन कुछ अन्य लोगों के लिए मैं उन्हें जानता हूँ और कहाँ वे वहाँ से हैं। यह बस इतना ही है। यह वर्तमान में आपके लिए पहुंच से बाहर है। आपका क्या मतलब है? अदिति ने अपनी भौहें ऊपर करते हुए दबाव डाला। नन्हे कमल ने अपना सिर गिरा दिया और उसके दो छोटे गोलमटोल हाथों ने उसका एप्रन पकड़ लिया और फुसफुसाया, वे थोड़े से लोग अभी तक बाहर नहीं आ सकते हैं। तो यह तुम्हारी पहुंच से बाहर है। अदिति ने अपनी भौहें टेढ़ी कर ली। यह नन्हा कमल क्या कहना चाह रहा था, यह समझना सचमुच कठिन था। वह हमेशा ऐसी बातें कहते हैं जिन्हें समझना मुश्किल होता है। जब वे पहली बार प्रकट हुए तो उन्होंने एक बार कहा था कि उनके कमल के बीजों को किसी व्यक्ति ने खा लिया है, और अब इस छोटे से मुंह से उन्होंने एक बार फिर कुछ लड़कों का जिक्र किया। अदिति उत्सुकतावश बता रही थी कि वे लोग कौन थे। कौन है वे? संविदात्मक आत्माएं। छोटा कमल बुदबुदाया। तो उन्हें बाहर आने में सक्षम होने से पहले एक मालिक की प्रतीक्षा करनी होगी, उसने पूछा। नन्हे कमल ने सिर हिलाया, फिर अपना सिर हिलाया, अपनी भौहें चढ़ा ली क्योंकि वह खुद को समझाने की कोशिश कर रहा था। जून वूसू और भी हैरान थी। एर्म उह की। वास्तव में यदि मास्टर कठिन अभ्यास करते हैं और ठीक से साधना करते हैं तो आप निश्चित रूप से दूसरों को खोजने में सक्षम होंगे, हालांकि जैसे आप अभी हैं। क्या पहले मेरे बीज उगाना बेहतर नहीं है? अदिति की ओर घबराहट से देखने से पहले नन्हा कमल थोड़ा हिचकिचाया और दो तेज कदम उठाए और सामने खड़ा हो गया और एक दयनीय भाव से अपना छोटा सिर उठाया। मास्टर, आपको दूसरे पौधों को खोजने के लिए जल्दी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है? मुझे यकीन है कि मैं आपकी मदद करूंगा। क्या आप कृपया मुझे पहले रोपण करना शुरू कर सकते हैं? नन्हे कमल ने अपनी धुंधली आंखों से याचना की। अदिति को लग रहा था कि अगर उसने सिर हिलाया तो वह भौंकने लगेगा। ठीक है, उसने पुष्टि की। नन्हा कमल तुरंत हंस पड़ा और पूरा कमरा कमल की मीठी सुगंध से भर गया। अदिति ने पुरानी किताबों के ढेर में से एक ऐसी किताब की तलाश शुरू कर दी जिसमें पानी की खेती की विधि हो। पहले उसने सोचा था कि ये कुछ नियमित बागवानी की किताबें हैं, लेकिन कमल के छोटे से समझाने के बाद उसने देखा कि किताबों में वर्णित पानी नियमित पानी नहीं था। जड़विहीन जल शब्द कई बार निकला और यह जड़विहीन जल निम्नतम कोटि का था और यह वह जल था जो स्वर्ग से बहकर पृथ्वी पर उतरा है, न कि झीलों और नदियों का जल। पुस्तक में विभिन्न जल पौधों का वर्णन किया गया है, जिनमें से एक हिम कमल की खेती विधि थी। उस हिस्से को पढ़कर अदिति का चेहरा काला पड़ गया। हिम कमल के पौधे को लगाने के लिए पानी की आवश्यकता होती है। इसे पानी कहना अब संभव नहीं था, क्योंकि अभिलेखों में स्पष्ट रूप से कहा गया था कि इसे स्वर्गीय झरने के पानी की आवश्यकता थी। स्वर्गीय वसंत। अदिति ने दोनों दुनियाओं की अपनी यादों में खोजा, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ।
उसने इसके बारे में न तो सुना है और न ही किसी और को इस स्वर्गीय वसंत का जिक्र पहले सुना है। अदिति ने हमेशा सोचा था कि दुनिया में हमेशा एक संतुलन था। उनकी खेती की तकनीकें दूसरों की तुलना में बहुत सरल थी, लेकिन परिस्थितियां काफी कठिन थी। उसे कौन बता सकता है कि उसे यह स्वर्गीय वसंत कहाँ मिल सकता है? क्या आप जानते हैं कि यह स्वर्गीय वसंत जल क्या है? उसने भ्रूभंग करते हुए नन्हे कमल से पूछा। नन्हे कमल ने जोर से अपना सिर बाएं और दाएं हिलाया। अदिति का मुंह थोड़ा सा फड़क उठा। पुस्तक में कहा गया है कि हिम कमल को पालने के लिए एक बहुत ही विशेष वातावरण की आवश्यकता होती है और इसे नियमित पानी में नहीं लगाया जा सकता है। यदि बीजों को नियमित जल में रखा जाता है तो कमल मुरझा जाएगा और उसके ठीक होने की कोई संभावना नहीं है। दूसरे शब्दों में, यदि वह नियमित पानी में बीज डालती है तो वे मर जाएंगे। निश्चित रूप से इस कष्टदायक कमल को किसी भी नियमित जल से नहीं उठाया जा सकता है। स्वर्गीय वसंत के अलावा उसने ध्यान दिया कि एक अन्य तरल जो हिम कमल को लगा सकता था उसे जेड अमृत कहा जाता था। इस दुनिया में इस शब्द का अर्थ था कि यह उच्चतम गुणवत्ता की शराब थी। यहाँ तक कि अमाया के पास भी केवल एक बार इसका एक छोटा प्याला पीने का मौका था जब पहले सम्राट ने उसे युद्ध जीतने के उपलक्ष्य में एक प्याला दिया था। आप एक पौधा उगाने के लिए शराब का उपयोग भी कर सकते हैं। हम जून वूसू ने तनाव कम करने के लिए अपनी भौहों को रगड़ा क्योंकि वह गहरी सोच में थी। हालांकि यह शराब बहुत कीमती और दुर्लभ थी, कम से कम वह जानती थी कि यह क्या है। स्वर्गीय वसंत के बारे में उसने इसके बारे में पहले कभी नहीं सुना। जेड अमृत पहले सम्राट द्वारा दिया गया था। इसका मतलब था कि एक उच्च संभावना थी कि रॉयल पैलेस में अभी भी कुछ संग्रहित है। अदिति ने उस दिन अमाया के साथ हुई बातचीत के बारे में सोचा। यह जल्द ही क्राउन प्रिंस का जन्मदिन समारोह होगा और उसे भी आमंत्रित किया गया था। यह जांचने का एक अच्छा अवसर होगा कि क्या यह अभी भी महल में है। हालांकि उन्हें अपनी खेती की तकनीक हाथ में आ गई थी, लेकिन संसाधनों की कमी के कारण वह अपनी खेती शुरू नहीं कर पा रही थी। जैसे ही वो गोस्ट सिटी से लौटने के बाद से अपनी खेती शुरू करने के लिए आवश्यक संसाधनों पर मुद्दों पर गंभीरता से विचार कर रही थी, मो जुआन फी और बाई युन जियान का मूड एकदम नीचे आ गया था। गोस्ट सिटी के कानूनों के तहत मो जुआन फी उस बदमाश के लिए कुछ नहीं कर सका जिसने उसे अपना चेहरा पूरी तरह खो दिया। बाई को खुश करने के लिए वह कितनी मेहनत कर रहा था, यह सोचकर उसने अपने दांत पीस लिए। गोस्ट सिटी में पूरी घटना के बाद यूनशियान, वह युवा गुंडा, उसकी इस तरह रास्ता पार करने की हिम्मत कैसे हुई? उसने अदालत के चित्रकार को तत्काल बुलाया था और उसे बच्चों के चेहरे को उनके विवरण के आधार पर चित्रित करने के लिए कहा था। भले ही वह गोस्ट सिटी में उसे छू नहीं सका, एक बार बाहर होने के बाद वह उसे जाने नहीं देगा। मो जुआन फी अपने गुप्त बलों को जुटाया और उसी रात पूरे इंपीरियल शहर में उनका मुकाबला किया। हालांकि हैरानी की बात यह थी कि उस बच्चे का कोई पता नहीं चल पाया था। यह ऐसा था जैसे वह रहस्यमय तरीके से पतली हवा में गायब हो गया हो। यहाँ तक कि उसने गोस्ट सिटी के प्रवेश द्वार पर अपने आदमियों को तैनात कर दिया था ताकि बच्चे के देखे जाने के बाद उसे सूचित किया जा सके। हालांकि कोई खबर नहीं थी। समय तेजी से बीतता गया क्योंकि पूरा शहर क्राउन प्रिंस के जन्मदिन समारोह की तैयारी में लगा हुआ था। जन्मदिन से ठीक एक रात पहले अमाया ने जून क्विंग और अदिति को अपने अध्ययन कक्ष में बुलाया।
इस बार न केवल अपशिष्ट अदिति को आमंत्रित किया गया था, बल्कि मरने वाले जून क्विंग को भी निमंत्रण मिला था। क्राउन प्रिंस का जन्मदिन कल है, आप दोनों को मेरे साथ आने की जरूरत है। लॉन्ग क्यूई को अंदर जाने की अनुमति नहीं है, इसलिए अदिति, मैं तुम्हारे चाचा की देखभाल तुम्हारे अच्छे हाथों में कर दूंगी। अमाया ने अदिति की तरफ गर्व से देखा। उसकी छोटी लड़की इतनी भरोसेमंद हो गई थी और यह एक ऐसा आश्वासन था। अनजाने में उसने लिन पैलेस के भविष्य की अपनी सारी आशा इस छोटी लड़की के हाथों में रख दी थी। ठीक है, अदिति ने सिर हिलाया। एक बात और, तुम्हारे चाचा का हाल बाहर के लोग नहीं जानते। अभी तक वे सभी अभी भी सोचते हैं कि उसके पास जीने के लिए अधिक समय नहीं बचा है। अगर उन्हें उसके ठीक होने के निशान मिलते हैं तो मुझे डर है। अदिति, क्या आप अपने मास्टर से पूछ सकती हैं कि क्या आपके अंकल को असाधारण रूप से बीमार लगने का कोई कारण है? अमाया चिंतित थी क्योंकि उसे क्राउन प्रिंस के जन्मदिन से सिर्फ पांच दिन पहले ही जून क्विंग का निमंत्रण मिला था। इन सभी वर्षों में क्राउन प्रिंस के जन्मदिन के भोज में केवल अमाया को ही आमंत्रित किया गया था, हालांकि यह वर्ष एक अपवाद था। लिन पैलेस में दो अतिरिक्त मेहमान थे जिसने अमाया को थोड़ा चिंतित किया। अदिति का निमंत्रण सम्राट की कृपा के कारण था जब उन्होंने सगाई तोड़ने के लिए माफी के रूप में उन्हें अपना निमंत्रण दिया, जबकि जून क्विंग का निमंत्रण देर से आया क्योंकि उसे निदान हुए एक महीने से अधिक समय हो गया था और सभी ने सोचा था कि वह इस अवधि के दौरान मर जाएगा। हालांकि उनकी अपेक्षित मृत्यु की कोई खबर नहीं फैली थी और इसने कई लोगों को बेचैन कर दिया था। ऐसा लगता है कि कल का क्राउन प्रिंस का जन्मदिन भोज केवल एक साधारण उत्सव नहीं था। कई लोग इस मौके का फायदा उठाकर जून किंग की स्थिति की जांच करना चाहते थे। इस अवधि के दौरान चाचा कैसे ठीक हो रहे हैं? अदिति ने अमाया को तुरंत जवाब नहीं दिया क्योंकि वह अपना सामान्य चेकअप रूटीन कर रही थी। जून किंग की ओर मुड़ी और उसके ठीक होने की प्रगति की जांच की। जून किंग की हालत में काफी सुधार हुआ था। उसके खून के साफ हो जाने और उसके शरीर से सारा जहर निकल जाने के बाद उन्होंने शरीर कंडीशनिंग चरण शुरू कर दिया था। अदिति द्वारा व्यक्तिगत रूप से किए गए सभी एक्यूपंक्चर और दवाओं के साथ यहाँ तक कि उसके दोनों पैर भी ठीक हो गए थे और वह अपने पैरों को फिर से महसूस कर सकता था। अब वह अपने पैर की मांसपेशियों को मजबूत करने के लिए थेरेपी कर रहा है और फिर से चलना शुरू करने का प्रशिक्षण ले रहा है। वह ठीक होने में सहायता के लिए बैसाखी के सहारे चलने का अभ्यास कर रहा है। हालांकि जून किंग संघर्ष कर रहा था, पहले की तुलना में यह एक बहुत बड़ा सुधार था। यह पहले से काफी बेहतर है। मुझे लगता है कि मैं आधे साल के समय में चलने में सक्षम हो सकता हूँ। जून किंग खिलखिलाते हुए चमक उठा। ठीक होने का यह समय एक दशक में उनके लिए सबसे खुशी का समय था। सब कुछ जल्दी नहीं किया जा सकता है, भले ही आप अच्छी तरह से ठीक हो रहे हो, हम इसे ज्यादा नहीं कर सकते हैं, अन्यथा यह सब व्यर्थ होगा। अदिति ने जून किंग को चेतावनी दी। हालांकि वह बहुत ही सौम्य और विनम्र दिखता है, लेकिन जब काम करने की बात आती है तो वह बहुत दृढ़ और आक्रामक था और चीजों को चरम सीमा तक ले जाने की प्रवृत्ति रखता था। यह तब देखा जा सकता था जब वह हाल ही में चिकित्सा कर रहा था और जब तक वह गिर गया और लॉन्ग क्यूई द्वारा वापस ले जाने तक उसने अभ्यास करना बंद कर दिया। इस वजह से अदिति को कई बार बुलाया गया। अदिति को जून क्विंग को सख्ती से याद दिलाना पड़ा, वरना उसके अति उत्साह का परिणाम उल्टा हो सकता है।
अपनी ही भतीजी द्वारा डांटे जाने पर जून क्विंग जोर से हंसा और उसने उत्साह में अपने पैरों पर थप्पड़ मारा, आंखें जोश से भर गई। अदिति, तुमने जो कुछ भी कहा मैं निश्चित रूप से समझती हूँ। यह सिर्फ इतना है कि दस साल से अधिक समय से मैं अपंग हूँ। दस से अधिक वर्षों के लिए। अब मेरे पास फिर से चलने का मौका है, मैं वास्तव में इंतजार नहीं कर सकता। फिर से चलने में सक्षम होने का एहसास मुझे नहीं लगता कि सामान्य लोग इसे समझ सकते हैं। उसके अपंग होने के बाद उसके उपहास और अपमान की मात्रा अनगिनत थी, हालांकि वह कितनी बार हंसा था आसानी से गिना जा सकता है। वह जो निराशा महसूस कर रहा था वह सब उसकी इस मेधावी भतीजी ने धो दी। वह दिन जब वह वापस आसमान में उड़ान भरेगा वह निकट है और यह वापसी का समय होगा। इसे ऐसे समझो जैसे मैंने तब कुछ नहीं कहा। मैं तुम्हारे लिए और टॉनिक मिलाऊंगा। अदिति ने पहले भी ऐसे अति उत्साही रोगियों को देखा था, हालांकि उपचार के बाद की यह चरण पूरी तरह से उसकी जिम्मेदारी नहीं थी। जून क्विंग उन अन्य रोगियों से अलग थी, वो उसे कुछ भी नहीं होने देती थी, चाहे कुछ भी हो जाए। आपने बहुत मेहनत की है, जून किंग ने अदिति को गर्मजोशी से देखा। अतीत में इस भतीजी के लिए उसका प्यार इसलिए था क्योंकि उनके बीच खून का रिश्ता था, लेकिन अब वह वास्तव में अपनी इस भतीजी को दिल की गहराइयों से प्यार करता था। वह शीघ्र स्वास्थ्य लाभ चाहता था ताकि वह अपने दोनों हाथों से इस परिवार की रक्षा कर सके जो उसे बहुत प्रिय था। चिंता मत करो दादाजी, आपने वो बातें कही हैं जो मास्टर जी ने भी सोची थी। कल मैं अंकल को लेने के लिए कुछ दूंगा, यह उनके लिए हानिकारक नहीं होगा, यह सिर्फ उनके स्वास्थ्य को ढकता है और दूसरों को उनकी नब्ज और उनके लक्षणों को देखने देता है जैसे कि वह जीवन के धागे से लटक रहे हों। उसने इस बारे में लंबे समय से सोचा था और पहले से ही कुछ गोलियां तैयार कर ली थी जो किसी भी आपात स्थिति में निवारक के रूप में काम कर सकती थी। अमाया और जुन क्विंग खुश थे कि उसके मालिक के पास इतनी दूरदर्शिता थी और उसने सब कुछ इतने व्यापक रूप से तैयार किया था। ऐसा लगता था कि उसका यह मालिक उनके परिवार की मदद करने के लिए दृढ़ संकल्पित था। स्वास्थ्य लाभ की इस अवधि के दौरान जून क्विंग को न केवल अपने पैरों का उपयोग करने दिया गया था, बल्कि उसके पूरे शरीर को अंदर से बाहर से मजबूत और अनुकूलित किया गया था। दूसरी ओर अमाया के स्वास्थ्य में इतना सुधार हुआ था, उसका पूरा शरीर पहले से अधिक मजबूत हो गया था, उसका दिमाग तेज और स्पष्ट हो गया था, उसका पूरा शरीर अपने चरम पर पहुंच गया था। आपके गुरु ने लिन पैलेस में बहुत योगदान दिया है, हम हमेशा उनके ऋणी रहेंगे, अमाया ने आह भरी। उसके इस मायावी मालिक ने उनके परिवार की इतनी मदद की थी, फिर भी उसने न तो आने से इनकार किया और न ही उनसे कोई मांग की। वह परवाह नहीं करता। छोटी काली बिल्ली को अपनी बाहों में भरते हुए अदिति ने उत्सुकता से नीचे देखा। अब वह केवल इतना कर सकती थी कि अमाया और जून क्विंग को और अधिक शक्तिशाली होने दिया जाए। हालांकि यह पर्याप्त नहीं था, वह खुद और अधिक शक्तिशाली बनना चाहती थी, इतना मजबूत कि इस धरती से सभी दुश्मनों का सफाया कर सके। दिन जल्द ही समाप्त हो गया क्योंकि हर कोई भव्य भोज की तैयारी में व्यस्त था।
सूरज निकल आया था और सभी घरवाले आज रात के भोज की तैयारियों में जुटे हुए थे। घोड़ों को ब्रश किया गया, गाड़ियों को पॉलिश किया गया, भव्य पोशाकें पहनी गई और जैसे ही सूरज ढलने लगा, पूरे इंपीरियल शहर में खलबली मच गई क्योंकि सड़कें सबसे शानदार गाड़ियों से भर गईं क्योंकि वे सभी इंपीरियल पैलेस की ओर जा रहे थे। राजमहल के सामने खड़ी विभिन्न गाड़ियों के साथ सभी विभिन्न मंत्रियों के पास क्राउन प्रिंस का जन्मदिन मनाने के लिए आज यहाँ इकट्ठा हुए दुनिया भर के खजाने थे। जून की पारिवारिक गाड़ी पैलेस गेट पर भव्य रूप से पहुंची। लॉन्ग क्यूई गाड़ी के बाहर बैठा था और वह बेरुखी से गाड़ी की ओर आ रहा देख रहा था। वू वांग की असाधारण गाड़ी उनके साथ फंस गई। क्रिस्टल की खनखनाहट सुनी जा सकती थी क्योंकि वू वांग ने अपना सिर क्रिस्टल बीडेड पर्दे से बाहर कर दिया। यह लिन वैंग क्यों नहीं है? क्या संयोग है? उसने अपने मोटे चेहरे से उपहास किया और एक चिकना मुस्कान दी। अमाया ने अपनी गाड़ी का पर्दा खींचा और सिर हिलाया। जब वू वांग ने जून परिवार के अन्य दो सदस्यों को गाड़ी में देखा तो वह और भी मुस्कुराया। छोटी महारानी और अदिति सच में आ गई। वाह, यह इतना उद्दाम होने वाला है। ओह, लेकिन मुझे आश्चर्य है कि क्या उसका छोटा महारानी का शरीर इसे ले सकता है। निश्चिंत रहें लिन वांग, हमारे करीबी संबंध के आधार पर मैंने नौकरों को पहले ही बता दिया है कि भोज के दौरान उनका इंतजार करें, चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। व्यवस्था के लिए धन्यवाद, अमाया ने करारा जवाब दिया क्योंकि उसने अपनी मुट्ठी कसकर पकड़ ली और पर्दा नीचे कर दिया। वह उस बीमार चेहरे को अब और नहीं देखना चाहता था। ओह, वो वैंग संतोषपूर्वक वापस अपनी गाड़ी में बैठ गया क्योंकि क्रिस्टल शोर के साथ आपस में टकरा रहे थे। गाड़ी के भीतर अदिति ने सिर उठाकर पूछा, उस आदमी ने कौन सी गंदी चीज खाई थी? उसका मुंह सचमुच सस्ता था। अमाया और उसके बेटे को तुरंत पता चल गया कि उसका क्या मतलब है जब उसने उस तरह से शाप दिया जब वे कुटिलता से मुस्कुराए। वह राजा का भाई है वो वांग, उसके पास ज्यादा कौशल नहीं है, इसलिए वह चीजों को अपने तरीके से करने के लिए अपने रिश्ते पर बहुत अधिक निर्भर करता है। वह अपने दिमाग का ज्यादा इस्तेमाल नहीं करता, उसके बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, वह सिर्फ एक बेकार है। आपको यह याद रखना होगा कि वास्तविक खतरा वे हैं जो अपनी शत्रुता को भीतर ही भीतर छिपाते हैं और आपकी पीठ में छुरा भोंकते हैं जब आप कम से कम इसकी उम्मीद करते हैं। जून किंग अदिति के बारे में चिंतित था क्योंकि वह अभी भी जवान थी और उसे वास्तविक दुनिया का ज्यादा अनुभव नहीं था। वह वास्तव में उसे सभी खतरों से बचाना चाहता था यदि वह कर सकता था, हमेशा के लिए उसे इस ठंडी और भ्रामक दुनिया से बचाना चाहता था। मैं काटने वाले कुत्ते को नहीं बुलाऊंगा, अदिति ने छोटी काली बिल्ली के चिकने बालों को सहलाते हुए लापरवाही से कहा। उसकी पीठ में छुरा घोंपना चाहते हैं। ठीक है, उसे पहले आपको इसके लिए एक अवसर देना होगा। अतीत में वह केवल एक व्यक्ति के साथ अपनी पीठ पर भरोसा करती थी। इस दुनिया में वह अमाया और जून क्विंग के अलावा किसी को भी यह मौका नहीं देगी। यह देखकर कि वह उसका अर्थ समझ गई, जून क्विंग हंस पड़ी। कभी कभी उसे लगता था कि उसकी छोटी भतीजी बहुत जल्दी बड़ी हो गई है।
ऐसा लगता है कि उसकी धारणा और मानसिकता रातों रात भारी परिवर्तन से गुजरी। सौभाग्य से यह एक अच्छा बदलाव था। क्राउन प्रिंस के जन्मदिन के जश्न में शामिल होने के लिए उमड़ी भीड़ के साथ अधिक से अधिक गाड़ियां राज्य के विभिन्न महत्वपूर्ण मंत्रियों में प्रवेश कर गई और उतर गई। भोज में प्रवेश करने की प्रतीक्षा करते हुए सभी अतिथि बगल के दरवाजे से प्रवेश कर गए और उन्हें एक बड़े प्रतीक्षालय स्वागत कक्ष में ले जाया गया। जब अंत में उनकी बारी आई तो गाड़ी साइड के दरवाजे पर आ गई। लॉन्ग क्यूई ने व्हीलचेयर तैयार की, जून किंग की मदद की और अपने पैरों को ढकने के लिए एक पतला कंबल लिया। जून परिवार की तीन पीढ़ियों के आगमन के साथ एक बड़ी हलचल हुई क्योंकि कई लोगों ने नए आने वाले मेहमानों पर अपना ध्यान केंद्रित किया। अमाया एक सोए हुए बाघ की तरह थी, हालांकि वर्षों से उसकी झुर्रियां अधिक थी, किसी ने भी उसे कम आंकने की हिम्मत नहीं की। उसके बगल में एक युवा युवती थी जो एक आकर्षक सुंदरता थी। वह एक नन्ही फूल की कली की तरह थी जो अभी खिली नहीं थी। कुछ वर्षों में वह निश्चित रूप से एक ऐसी सुंदरता होगी जो राष्ट्रों को गिरा सकती है। हर बार जब वे उसे देखते थे तो वह और अधिक सुंदर लगने लगती थी। दिखावट के मामले में बहुत कम लोग लिन पैलेस के इस अनमोल फूल का मुकाबला कर सकते हैं। हालांकि हर कोई जानता था कि इस खूबसूरत बाहरी हिस्से के नीचे एक गर्म स्वभाव वाली तेजतर्रार लड़की है जो उन्हें आसानी से जला सकती है और वह जहां भी जाती है मुसीबत ले आती है। अदिति की बदनामी हर जगह थी, किसी ने भी उसे एक अच्छे व्यवहार वाले छोटे खरगोश के रूप में मानने की हिम्मत नहीं की। हालांकि अब उन्हें सबसे ज्यादा चिंता व्हीलचेयर पर बैठे हैंडसम आदमी की थी। हालांकि वह चुपचाप अपने पीले चेहरे के साथ बैठा था, कोई कह सकता था कि उसे सांस लेने में भी काफी कठिनाई हो रही थी। उसकी कर्कश और उच्छृंखल सांसें सुनी जा सकती थी, लोगों के दिलों को जकड़ लेती थी क्योंकि वे उसे अपनी सांसों के लिए संघर्ष करते हुए सुनते थे। यह ज्ञात था कि जून क्विंग काफी समय से खराब स्थिति में था और सभी ने अनुमान लगाया कि कुछ दिनों के बाद उसकी मृत्यु हो गई होगी, जब अमाया ने सभी शाही डॉक्टरों को बुलाते हुए महल में प्रवेश किया। आज जून क्विंग पर एक नजर डालने से किसी को यह बताने के लिए चिकित्सा में पारंगत होने की आवश्यकता नहीं है कि वह वास्तव में अपने जीवन को एक महीन धागे से बांध रहा था। भले ही अमाया ने सभी कीमती जड़ी बूटियां खा ली, फिर भी कोई भी अपने बेटे को नहीं बचा पाएगा। अमाया की ओर देखा और उसे चिंता में डूबा देखा, इससे उनकी अपनी अटकलों की पुष्टि हुई। कुछ मंत्रियों ने जाकर उन्हें प्रोत्साहन के कुछ शब्दों की पेशकश की, एक महान मोर्चे को चित्रित किया और जल्द ही भीड़ में गायब हो गए। यह पूरा पहलू तब सामने आया जब पिता और पुत्र दोनों ने पीड़ितों की भूमिका निभाई और कमजोर दिखे। दूसरी ओर अदिति को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया गया। जून किंग की आसन्न मृत्यु की तुलना में मोजुआन द्वारा त्याग दिया जाना तुलना में फी फीकी पड़ गई। वैसे भी लिन पैलेस का आसन्न पतन निकट था, यह अपमानजनक अत्याचारी छोटी लड़की क्या कर सकती है। ऐसा लग रहा था कि वह पिछले मौकों से काफी कम हो गई है। कम से कम वह अपनी जगह जानती थी, विभिन्न आंतरिक विचार और फुसफुसाहट उज्ज्वल मुस्कान और जीवंत संगीत के साथ छिपी हुई थी। सतह पर चाहे कुछ भी हो रहा हो, सभी ने लिन पैलेस को एक बड़ा मजाक समझा था। वे इतने लंबे समय तक सत्ता में रहे, पहले उन्होंने अपना पराक्रम दिखाया लेकिन वह सब अतीत की बात थी, अब वे केवल अपने पतन की प्रतीक्षा कर रहे थे। स्वागत क्षेत्र से गुजरने के बाद मेहमानों को बैंक्वेट हॉल में उनकी सीटों पर ले जाया गया।
जल्द ही यह पूरे जोरों पर था क्योंकि संगीत, हंसी और लालटेन की रोशनी से पूरा महल भर गया था। इस भोज के पैमाने पर कई हांफ उठे। भोज क्राउन प्रिंस पैलेस विंग में आयोजित किया गया था और कोई भी देख सकता था कि सम्राट ने वास्तव में क्राउन प्रिंस के जन्मदिन को उच्च सम्मान में रखा था। मुख्य हॉल को भव्य रूप से सजाया गया था और दावत अपने आप में शुद्ध विलासिता थी। उत्तम कढ़ाई के साथ रेशम के ब्रोकेड को चारों ओर देखा जा सकता है, क्योंकि कीमती सामग्री से बने सुंदर नक्काशीदार शराब के गिलास उनकी उपस्थिति की शोभा बढ़ाते हैं। बेहतरीन कलात्मक डिजाइनों में दुर्लभ और मनोरम सामग्री के साथ बेहतरीन व्यंजन पेश किए गए और मेहमानों को प्रस्तुत किया गया। अकेले इस भोज के लिए कितना सोना खर्च किया गया? बैंक्वेट हॉल में प्रवेश करते ही अदिति जून किंग को व्हीलचेयर पर धकेल रही थी, चुपचाप अमाया के पीछे पीछे चल रही थी। एक छोटी सी याद आई, अतीत में पिछली अदिति ने एक बार क्राउन प्रिंस के जन्मदिन में भाग लिया था और यही वह समय था जब वह मो जुआन से मिली थी फी और उसके लिए गिर गया। क्राउन प्रिंस के लिए भी यह आसान नहीं है। अदिति ने अपने आसपास की भव्यता को देखा और ठंडेपन से अपने विचार व्यक्त किए। अमाया और जून क्विंग के भाव कठोर हो गए। जून किंग कुछ कहने ही वाले थे कि अमाया ने अचानक उसे काट दिया और कहा, अदिति, तुम ऐसा क्यों सोचती हो? अदिति ने उत्तर दिया, यदि महामहिम वास्तव में क्राउन प्रिंस से प्यार करते हैं तो वह एक परोपकारी शासक की छवि बनाएंगे जो लोगों के पैसे को इस तरह से खर्च नहीं करते हैं। जिस तरह से मैं इसे देखता हूँ, ऐसा नहीं है। क्राउन प्रिंस का निवास इतना शानदार है और सिर्फ एक भोज के लिए इस तरह की फिजूल खर्ची की गई है, क्या यह सभी के लिए नहीं है? उसने सब कुछ बहुत ही तथ्यात्मक रूप से कहा। उसके सामने यह सुंदर दृश्य एक अदृश्य झोंपड़ी की तरह था। अमाया ने झटके से अपनी आंखें चौड़ी कर ली। उसने नहीं सोचा था कि युवा अदिति इस रहस्य को देख सकती है। अमाया ने अपने सामने चल रहे नौकरों पर नजर डाली और धीरे से फुसफुसाया, उसका रॉयल क्राउन प्रिंस रानी द्वारा पैदा हुआ था। उसका अपना परिवार बहुत शक्तिशाली था जिसने उसे रानी के सिंहासन पर बैठने में सक्षम बनाया। उसकी मृत्यु के कुछ ही वर्षों बाद उसके परिवार को भी एक अप्रत्याशित आपदा का सामना करना पड़ा और उनकी शक्ति में जबरदस्त गिरावट आई। अदिति अंत में समझ गई, क्राउन प्रिंस के अपने खिताब पर टिके रहने का एकमात्र कारण परिवार में उनकी माता का पक्ष था, न कि इसलिए कि सम्राट ने उनका पक्ष लिया था। चीजों की नजर से क्राउन प्रिंस के समर्थन में गिरावट के साथ सम्राट ने अपनी चाल चलनी शुरू कर दी थी। कम से कम कहने के लिए वर्तमान क्राउन प्रिंस की दुर्दशा लिन पैलेस के समान थी। एक शक्तिशाली समर्थन के बिना सम्राट जो पहले उनके सामने असहाय था, उसकी अपनी योजनाएं थी। हालांकि उनकी योजनाएं वास्तव में गहरी थी, यहाँ तक कि क्राउन प्रिंस के साथ व्यवहार करते समय भी उन्होंने इसे ऐसे चित्रित किया जैसे कि उन्होंने अपने इस बेटे पर बहुत अधिक प्यार किया हो। फिर महामहिम वास्तव में किसका पक्ष लेते हैं? अदिति ने धीरे से पूछा। दूसरा राजकुमार, अमाया ने ठंडा जवाब दिया। अदिति को अचानक एहसास हुआ कि सब कुछ कैसे ठीक हो गया। कोई आश्चर्य नहीं कि मो जुआन बाई का पीछा करने के लिए फी लगातार था यू शियान, उसकी पहचान ही उसे क्राउन प्रिंस के प्रतिष्ठित पद को संभालने के लिए प्रोत्साहित कर सकती थी। यदि उनकी सगाई हुई थी तो यह उनके इष्ट पुत्र को क्राउन प्रिंस बनाने का एक शानदार अवसर था। उसके पास आंखें हैं, लेकिन वह देख नहीं सकता, कितना अज्ञानी है, उसने उपहास किया। हालांकि वह क्राउन प्रिंस को बहुत अच्छी तरह से नहीं जानती थी, लेकिन अदिति मो जुआन की नजर में फी का व्यक्तित्व अंदर तक सड़ चुका था।
यहाँ तक कि का एक टुकड़ा भी मो जुआन से बेहतर था। फी अमाया हंसी, हालांकि उसकी छोटी राजकुमारी ज्यादा बात नहीं करती थी, लेकिन उसका मुंह वास्तव में काफी विषैला था। सभी मंत्रियों के आने और अपनी सीटों पर बैठने के बाद सम्राट अपने दाहिनी ओर मुड़े और उनके बगल में बैठे सुंदर युवक से कुछ फुसफुसाए।